लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर विपक्षी दलों की मोर्चाबंदी को लेकर अहम बैठक बिहार में जल्द होने वाली है। ये बात नीतीश सरकार के मंत्री संजय कुमार झा ने कही है। संजय कुमार झा ने बताया कि देश भर में विपक्षी पार्टियों ने साथ मिलकर चुनाव लड़ने पर सहमति जताई है। जल्द ही विपक्षी पार्टियों के नेता बिहार में साथ बैठकर मुलाकात करेंगे। बता दें कि कर्नाटक चुनाव के बाद विपक्षी दलों की लोकसभा चुनाव को लेकर ये बैठक Patna में होने वाली है। इससे पहले सीएम नीतीश भी इससे लेकर के संकेत जाहिर कर चुके हैं। बता दें कि बिहार के जल संसाधन एवं सूचना जनसंपर्क मंत्री संजय कुमार झा ने शुक्रवार को कहा कि विपक्षी एकजुटता को साकार रूप देने के लिए Cm nitish kumar का ये प्रयास सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ रहा है। देश के सभी विपक्षी दलों के नेताओं के साथ बात हो रही है। सभी दलों ने एक साथ मिलकर चुनाव लड़ने पर सहमति जताई है। जल्द ही बिहार में विपक्षी दलों की एक बड़ी बैठक होने की संभावना है। Bureau report, news PR live, Patna. Lok Sabha चुनाव 2024 के मद्देनजर विपक्षी दलों की मोर्चाबंदी को लेकर अहम बैठक बिहार में जल्द होने वाली है। ये बात नीतीश सरकार के मंत्री संजय कुमार झा ने कही है। संजय कुमार झा ने बताया कि देश भर में विपक्षी पार्टियों ने साथ मिलकर चुनाव लड़ने पर सहमति जताई है। जल्द ही विपक्षी पार्टियों के नेता बिहार में साथ बैठकर मुलाकात करेंगे। बता दें कि कर्नाटक चुनाव के बाद विपक्षी दलों की लोकसभा चुनाव को लेकर ये बैठक Patna में होने वाली है। इससे पहले सीएम नीतीश भी इससे लेकर के संकेत जाहिर कर चुके हैं। बता दें कि बिहार के जल संसाधन एवं सूचना जनसंपर्क मंत्री संजय कुमार झा ने शुक्रवार को कहा कि विपक्षी एकजुटता को साकार रूप देने के लिए Cm nitish kumar का ये प्रयास सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ रहा है। देश के सभी विपक्षी दलों के नेताओं के साथ बात हो रही है। सभी दलों ने एक साथ मिलकर चुनाव लड़ने पर सहमति जताई है। जल्द ही बिहार में विपक्षी दलों की एक बड़ी बैठक होने की संभावना है। Bureau report, news PR live, Patna.